हलो बच्चों जैसा कि हमने पीछे लेक्चर में देख चुके थे कि आपकी संकुलन छमता क्या होती यह सिसी की संकुलन छमता कितनी होती है बी सिसी की संकुलन छमता कितनी होती है अब हम बात करेंगे क्रिस्टलों का घरत तो मतलब हम क्रिस्टल के डिंसिटी कैसे तो चलिए बिना टाइम गवाए हम आपके लेक्चर इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले यह दिन बात करें कि आपने पढ़ा होगा कि हम जानते हैं कि कि द्रब्यमान बराबर कि द्रब्यमान बराबर आयतन गुड़े घनत तो होता है यदि यहां से हम घनत निकालना चाहे यदि यहां से हम क्या निकालना चाहे आपका घनत निकालना चाहे तो क्या होगा आपका द्रब्यमान बटे क्या होगा यह भी हम बात करें एकक कोस्ट का का घनत्व है कि घनत्व बरावर क्या होगा आपका द्रबिमान बटे आयतन होता है यहां पर क्या हो एकक कोस्ट का का द्रबिमान एकक कोस्ट का का द्रबिमान एकक कोस्ट का का द्रबिमान बटे आयतन तो सबसे पहले यदि हम एकक कोस्ट का की भुजा माले एक तो आयतन क्या होगा आपका एकक कोस्ट का का द्रबिमान क्या होगा यह हम कैसे निकालेंगे तो आओ सीखें तो सबसे पहले यदि भुजा की लंबाई यदि भुजा की लंबाई किसकी एकक कोस्ट का की कितना माले हैं एक तो आयतन हमारे क्या होगा एक्यू होगा तथा यहाँ पर एकक कोस्ट का द्रबिमान क्या होगा तथा एकक कोस्ट का का द्रबिमान बराबर देखें यहली हमें इकक कोस्ट का द्रबिमान चाहिए तो एक परमाड का द्रबिमान लेले परमाडू का क्या लेले संख्या लेले तो कहने का इंटू परमाड़ों के क्या ले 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 संख्या ले ले तो कहने का क्या मत्दम नहीं का किसी एक कोश्ट का द्रविमान तो हमने क्या लिए आपन एक परमाड़ों का द्रविमान और गुड़े एक परमाड़ों का द्रविमान गुड़े परमाड़ों की गुड़े परमाड़ों की संख्या मतलब अगर यदि हमें एक कोष्ट का दर्विमान निकालना हुआ तो कैसे निकालनेंगे एक परमाड़ का दर्विमान गुड़े परमाड़ों की संख्या अब अब एक परमाड़ का दर्विमान एक परमार का द्रविमान बराबर क्या होगा यदि हमें किसी एक परमार का द्रविमान निकालना हो तो हम उसका लेते हैं मोलर मास बते औगेद्रो संख्या मतलब क्या निकला यहाप हम क्या लेंगे उसका molar द्रविमान बटे और गेद्रो संख्या यदि यह value हम यहाँ पर रखे यदि हम यह value आपकी यहाँ पर रखे तो आपकी क्या हो जाएगी तो एक कोश्टिका द्रविमान क्या निकलेगा मोलर द्रविमान, बटे, और गेद्रो संख्या इंटू परमाड़ो की संख्या यही चीज हम उठाकर कहां पर रखते हैं आपका घनत्त में तो आपका जो घनत्त आएगा तो आपका जो घनत तो आएगा एका कोस्टिका का घनत तो है density वो क्या आएगी एका कोस्टिका का द्रभ्यमान कितना है मोलर द्रभ्यमान इंटू यने तो मोलर द्रभ्यमान को हम प्रदर्शित कर दे ले यम से तो बटे बटे यने और इंटू परमाडो की संख्या है इंटू क्या है हमारी परमाडो की संख्या है तो परमाडो की संख्या को हम परदसित कर रहेंगे इससे आपका जेड़ से तो क्या निकला आपका यम इंटू जेड़ अच्छे ये बताइए यहाँ पर क्या एककोष्ट का दर्मान ये होगे आपका और क्या है आयतन और आयतन आपका क्या निकला है A Q निकला है तो into A Q तो यदि हम देखें किसी एककोष्ट का का घनत तो देखें तो D बराबर क्या ने कहलेगा YM Z बटे यने into A Q और इसे हम ट्रिक से याद रख सकते है मजना इसे हम याद रख सकते है कैसे मजना से मजना का क्या मतलम निकला आपका YM से YM जसे जिट न से यने A से A Q तो आपका ये क्या निकल गया Density तो Density को इस ट्रिक से याद रख सकते है मजना से YM Z YN A into A Q अब YM क्या है Molar द्रिमान है YN A क्या है और गिद्रो शंख्या है A Q क्या है आपकी Iton है और आपका Z क्या है परमाडो की संख्या है तो ठीक है यहाँ पर आपका लिख लेते है यहाँ पर YM क्या है Molar द्रिमान है Molar संख्या है और गिद्रो संख्या का मान कितना होता है 6-10 मलो 0-2-3 गुड़े दस घाते तेज परमाडो होता है आपका A क्या है A क्या है भोजा की लंबाई है A आपकी क्या है भोजा की लंबाई है तो इस प्रकार से हमने देख लिया कि हम घनत तो कैसे निकालेंगे और घनत तो डेरिवेशन तो आने वाला नहीं है क्योवल आपको क्या चाहिए ये ट्रिक क्योवल आप यतना याद रिखिए मजना मजना से आप बना लेंगे MZNA into AQ कहने का क्या मतलब निकला कि Density equal to कभी आपका क्या देगा AQ दे दिया YUM दे दिया जिन्ट पूछेगा और DV दिया होगा तो कोई चीज पूछ लेगा और सब value आपको दी होगे और इस पर आपकी Question बनेंगे ये तो 99% बात कह सकते हैं कि यहाँ से आपका A Question बनेगा तो ठीक है अब हम बात करते हैं आपकी अगली हेडिंग की जो है Crystal में दोस ठीक है बच्चों आओ हम सीखते हैं कि Crystal में दोस क्या होता है यह दि हम बात करें Crystal में दोस की तो जैसे कोई भी Crystal होगा यदि उसके अव्यवी कड अपने जालक बिंदू पर बिवस्थित होंगे बने रहेंगे तो उसे हम कहते हैं आदर्स Crystal लेकिन आदर्स Crystal केवल आपका परम सुन्यताब पर ही संभव है क्योंकि उस समय जो काइनेटिक इनर्जी होती हुआ कितने होती है हमारी जीरो होती है उसे हम कहते हैं आदर्स Crystal अब लेकिन हम पढ़ रहे हैं क्या Crystal को गर्म करते हैं या जब हम किसी Crystal में असुध्यों को मिलाते हैं तो हम देखते हैं अवी-वी जो कड़ हैं उनके जालग बिंदूओं पर कुछ विस्थापन देखने को मिलता है कुछ विस्थापन देखने को मिलता तुसे हम कहते हैं क्रिस्टलों में दोस्त ठीक है बच्चों हम बात करें अब आपकी क्रिस्टलों में दोस कि क्रिस्टल में दोस क्या होता है डिफेक्ट इन क्रिस्टल तो सबसे पहले हम आपको बताएं कि आपकी क्रिस्टल क्या होता है मतलब कि आदर्स Crystal क्या होता है तो आदर्स Crystal हुआ है Crystal होता है जिसमें अवयविकर्ण अपनी जगह पर बने रहते हैं लेकिन यह आपका सम지 ही नहीं है क्योंकि यह आपका बनेगा तो परम सुन्य ताप पर बनेगा क्योंकि उस समय जो काइनेटिक इनरजी होती हुए हमारी क्या ओती जीरो होती है अब हम पढ़ें आपका क्रिश्टलों में दोस्तों क्रिश्टलों में दोस्त होता क्या है आओ सिखें जब हम किसी क्रिश्टल को गर्म करते हैं या जब हम किसी क्रिश्टल कोई असुद्धी मिलाते हैं तो अव् किसी दूसरे आयन को विस्थापित कर देता है या इस प्रकार की घटनाएं देखनों को मिलती हैं तो इसे हम कहते हैं क्रिस्टलों में दोस्त कहते हैं तो कहने का क्या मतलब निकला क्रिस्टलों में दोस्त जब किसी क्रिस्टल को जब हम किसी क्रिस्टल को जब हम किसी crystal को गर्म करते हैं या उसमें या उसमें असुद्धियां या उसमें असुद्धियां मिलाते हैं तो जालक बिन्दु पर मौजोद तो जालक बिन्दु पर उपस्थित अव्यवी कड़ों में उपस्थित अव्यवी कड़ों में विचलन देखने को मिलता है विचलन अव्यवी कड़ों में देखने को मिलता है जिसे क्रिस्टल में दोस्ट कहते हैं जिसे क्रिस्टल में दोस्ट कहते हैं क्रिस्टल में दोस्ट कहते हैं ये बात हमने सीख लिया अब हम बात करते हैं कि क्रिस्टल में कितने प्रकार के दोस्ट हो सकते हैं क्रिस्टल में आपके यदि हम यूपी बोर्ड की हिसाब से बात करें तो आपके तीन प्रकार के दोस्ट हो सकते हैं तो कौन कौन आओ इसे हम देखें एक होता आपका रस समिक्रण मिथी दोस जिसको हम इस्टाइकियोमिट्री दोस कहते हैं और एक होता आपका रस समिक्रण मिथी दोस जिसको हम नान इस्टाइकियोमिट्री दोस कहते हैं और एक होते हैं आपकी असुद्धी दोस तो इन तीन दोसों के वारे में हम बात करेंगे और सबसे ज़्यादा important की बात करें तो रज समिकर्ण मिती दोस होता है जहां से हर साल आपके question पोशे जाते हैं रज समिकर्ण मिती दोस में आपका 60 की दोस और फ्रैंकल दोस से हर साल आते हैं आपके question इसे आप थोड़ा गौर से देखिएगा तो ठीक है बच्चों अब हम बात करते हैं दोस्त के प्रकार के दोस्त के प्रकार तो क्रिस्टल में तीन प्रकार के दोस्त पाये जाते हैं एक क्या आपका रस समी करण मिती दोस जिसको हम कहते हैं स्टाइकियो मित्री जिसको हम क्या कहते हैं स्टाइकियो मित्री दोस्त और अगला क्या आपका अगला है रस समी करण मित्री जिसको हम क्या कहते हैं नान इस्टाइकियो मित्री नान इस्टाइकियो मित्री दोस्त और जो आपका थर्ड है कहने का मतलब तीसरा है वह होता है आपका असुद्धी दोस्त तो ठीक है अच्चो अब हम इसकी बारी बारी से बात करेंगे रस समीकरण मीती दोस्त क्या होता है इसके बाद बात करेंगे रस समीकरण मीती दोस्त क्या होता है फिर लाश्ट में बात करेंगे असुद्धी दोस्त क्या होता है तो ठीक है अच्छो आप इसके बारे में हम सीखें अधर इस्टाप ठीक है अच्छो तो हमने देख लिया कि दोस्त कितने प्रकार के होते हैं रस समिकरण रस समिकरण और असुद्धी दोस्त अब हम बात करेंगे आपकी रस समिकरण मिती दोस्त क्या होता है रस समिक्रण मिती दोस्त के सब्द से ही क्लियर हो रहा है कि यदि क्रिस्टल की रस समिक्रण मिती प्रभावित न हो मतलब की जो की तयों बनी रहें उसे हम क्या करते हैं रस समिक्रण मिती दोस्त कहते हैं तो बात करते हैं रस समिक्रण मिती दोस्त रस समी करण मिती दोस बत्त इस्टाइक्यों मिती दोस होता क्या है तो वह दोस जिसमें क्रिस्टल की रस समी करण मिती प्रभावित नहों जो की तेओं बनी रहें इस्थिर रहें तुसे हम क्या कहते हैं रस समी करण मिती दोस कहते हैं तो हम कह सकते हैं वह दोस वह दोस जिसमें वह दोस जिसमें क्रिस्टल की रस समी करण मिती वह दोस जिसमें क्रिस्टल की रस समी करण मिती इस्थि रहता है इस्थि रहता है अर्थात धनायन तथा रिडायन का अनुपाद सदेम स्थि रहता है तो उसे रस समी करण मिती दोस तो उसे रस समिकरण मिति मतलब स्टाइकियो मिट्री दोस कहते हैं तो हमने क्या लिखा यहाँ पर वह दोस जिसमें क्रिस्टल की रस समिकरण मिति इस्थी रहता है अर्था धनायन तथा रिडायन का अनुपास तदे इस्थी रहता है तुसे हम क्या कहते हैं रस समिकरण मिति दोस कहते हैं तो आओ इससे हम समझे यह है क्या यहां पर एक crystal बनाया और यह जालिक बिंदु प्यामाना क्या आपका A plus है यहां पर B minus है और यहां पर क्या है B minus है और यहां पर A plus है अब इस crystal को हमने गर्म किया जब ने इस crystal को गर्म किया तो हम क्या देख रहे हैं कि crystal का कोई धनायन जैसे यहां से कोई रिडायन सपोस करते है crystal से बाहर जिला गया crystal से बाहर जिला गया और जब यहां से कोई crystal से बाहर गया तो कोई धनायन भी crystal से बाहर जाएगा तो आपका कोई धनायन भी क्रिस्टल से बाहर जाएगा क्यों? क्योंकि आप बात करें है रस समीकरण मिटी क्या रहती है? इस्थी रहती है तो यहां से कोई धनायन और रिडायन बाहर चला गया तो आपका बचा क्या फिर यहां पर? A प्लस बचा और क्या बचा B माइनस बचा तो यहाँ पर देखिए जो धनायन और रडायन का अनपात है 2 अनपाते 2 है और यह से आप कैंसल किये तो क्या आगे 1 अनपाते 1 आ गया इसी प्रकार यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर भी अनपात क्या है 1 अनपाते 1 है क्या आप देख पा रहे है कि यहाँ पर जो धनायन और रडायन का अनपात है वो क्या है इस्तिर है तो कौन सा दोस है रस समिक्रण मिति दोस है अब रस समिक्रण मिति दोस आपके दो प्रकार के एक बिंदु दोस दोस्त और एक अंतराकासी दोस्त बिंद दोस्त को हम रिक्ती दोस्त भी कहते हैं जबकि हम अंतराकासी दोस्त को विस्थापन दोस्त भी कहते हैं तो ठीक है अब हम बात करते हैं आपकी रस समीकरण मिती दोस्त के टाइप की तो हम बात करें रस समी करण मिति दोस्त के प्रकार रस समी करण मिति दोस्त के प्रकार यह दो प्रकार के होते हैं एक होता है आपका रिक्ति दोस्त और एक होता है आपका अंतरा कासी दोस अब रिक्ती दोस क्या होता है जैसे कि आपका कोई क्रिश्टर है यह आपका a प्लस है बी माइनस है और क्या है यह आपका b माइनस है और क्या है यहाँ यहाँ पर हम देखें कि धनायन और रिडायन का अनुपात कितना है एक, दो, तीन, धनायन रहा, एक, दो, तीन, रिडायन रहा, मतलब, एक अनुपाते एक आया, अब रिक्ती दोस्त कैसे होगा इसमें, यदि कोई धनायन और कोई रिडायन, समान संख्या में कहने का मतलब है, समान संख्या में, रिक्ती दोस्त कैसे होगा, यदि समान संख्या में धनायन और रिडायन, क्रिस्टल को छोड़कर क्रिस्टल से बाहर चले जाए, तो उसे हम क्या कहेंगे, रिक्ती दोस्त कहेंगे, जैसे की, अब हुम आगे देख रहे हैं आपका कि यहां पर आपका क्या रहा समान संक्या में धनाय और रिडायन अपने जालक बिंद को छोड़ कर क्रिस्टल से बाहर चले गए ए प्लस बी माइनस माना ए प्लस क्रिस्टल से बाहर चले गए बी माइनस ए प्लस और बी माइनस तो यहां पर आप देख रहे हैं किसका ने नमाड़ हुआ रिखती का तो कौन सा दोस्ट रिखती दोस्ट कैसे ठीक है यह अनुपात देखेंगे तो वह अनुपाते वन आएगा तो यहां पर और यहां पर क्या आपका समान है तो क्या रहा रिखती दोस्ट रहा तो हम क्या सकते हैं रिखती दोस्ट के लिए वह दोस्ट वह दोस्ट जिसमें समान संख्या में वह दोस्ट जिसमें समान संख्या में धनायन तथा रिड़ायन क्रिस्टल जालक को छोड़कर छोड़कर क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं तो रिखती का निर्माण होता है तो रिखती का निर्माण होता है जिसे रिखती दोस्ट कहते हैं जिसे रिखती दोस्ट कहते हैं तो यह रहा आपका रिखती दोस्ट क्या होता है उसके बारे में अपने सीखा अब बात करें अंतरा कासी दोस्ट क्या होता है तो वह दोस्ट जिसमें धनायन अंतरा कास्ट में प्रवेश कर जाता है उसे हम क्या कहते हैं अंतरा कासी दोस्ट कहते हैं तो आपके मन में एक क्विस्टा उठावगा हमने धनायन कहा रिडायन यह नहीं कहा कि अनतरा कास में जो जगह उतनी सफिसियन्ट नहीं होती समानित हिए वह आपके अंतरा कास में जा सकी तो अंतराकासी दोस्त क्या है आपका जैसे कि क्रिस्टल है जैसे कि आपको क्या है आपको क्रिस्टल है और यह क्रिस्टल है और यह आपका A Plus है B माइनस है A Plus है B माइनस है A Plus है और क्या आपका B माइनस है और यदि यहा से कोई धनायन कहांपर प्रविश कर जाए अंतराकास में प्रविश कर जाए तो इसे हम क्या कहते हैं अंत्रा कास्ती दोस्त कहते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं अंत्रा कास्ती दोस्त कहते हैं ठीक है अच्छों जैसे हमने यहां पर लिखाया A प्लस B मैनस A प्लस B मैनस A प्लस और B मैनस तो यह रहा आपका अंतराकाशी दोस का इसामपल इस प्रकार से आप अंतराकाशी दोस को बता सकते हैं तो कहने का मतलब क्या है इसे लिकें कैसे व्यदोस जिसमें जालक बिन्दु पर मौजूद जालक बिन्दु पर उपस्थित धनायन जालक बिन्दु पर उपस्थित धनायन क्रिस्टल के अंतराकास में प्रवेश कर जाते हैं जाते है तो उसे अंतराकासी दोस कहते हैं तो ये आपके दो दोस रहें अंतराकासी दोस और आपका रिक्ती दोस लेकिन रिक्ती दोस को समानत है हम साटकी दोस कह सकते हैं और अंतराकासी दोस कह सकते हैं फ्राइंकल दोस कह सकते हैं तो आपकी एक्जाम में इस बार यूपी बोर्ड में लिख कर रख लिजे कि फ्राइंकल दोस और साटकी दोस में अंतर आने वाला है तो ये आप जरूर तियार करके जाएए साट की और फ्राइड करें ठीक है मेरे डियर स्टूटेंट आपसे एक हमारा अनुरोध है कि यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों में इसे सेयर करें और जादा जाज़ आप लाइक कीजे और आप कमेंट बाक्स में जो भी आपको डाउट से आप उसे जरूर पूछे ठीक है हम मिलते हैं अगले वीडियो में चाहिए जय भारत